जैन जब तक 20 मैने का था, मुझे ये सोच कर बड़ी खुशी होती थी कि एक छोटे से बच्चे के साथ मैने इतनी जगों की सेर की लेकिन Cape Town ट्रिप के दौरान मुझे ये ऐसास हुआ कि जब आप प्रेग्नन हो और आपका बच्चा तेजी से बड़ा हो तो ये कितना मुश्किल हो सकता है Hi and welcome to Cape Town, South Africa Clearly one of the most stunning cities I've ever been to with the majestic Table Mountain, the World Cup Stadium, the deep blue Atlantic Ocean This is a breathtaking landscape As you can see Zen is thoroughly enjoying himself Now that he's 20 months, he's walking and running around and has a mind of his own So he knows exactly what he wants to do Right now it seems to be walking around this pool Zen के साथ ट्रावल करना पहले से आसान और मुझे दोनों हो गया था आसान क्यूंकि Zen चलना सीख चुका था इसलिए मुझे उसे गोद में उठाकर नहीं घूमना पड़ता था वो खुद खाने भी लगा था और बाते करना भी सीख चुका था उसे क्या चाहिए ये भी वो मुझे बोलकर बता देता था मुश्किल ये थी कि अब वो हमेशा दोडता भागता रहता था इसलिए उस पर हमेशा नजर रखनी पड़ती थी Rupak is so busy with work when we're back home that he doesn't really get time to do so many hands-on things with Zen but on a trip like this He's been cleaning his pampers, feeding him, playing with him, great bonding Family trip की सबसे खास बात ये है की इसके दौरान पिता और बेटे के बीच रिष्टा मजबूत होता है Now as you can see Zen is eating most things and he's actually also eating on his own quite a lot so we have to be careful that it's not too messy and I've been told to kind of let him experiment with things and if he likes them he'll discover on his own also giving him some bacon but he's proceeded to make an egg and bacon khichdi over here No Zen no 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 please You see at this age which when we were in Singapore it was quite different Now he wants to play with all the food and take charge of what he's eating Stop that and that too Wait please please do something no Do something no? This is where mommy gets called all the time As helpful as daddy is If there's a potty If there's a potty It's mommy do something Look what your son's doing Ha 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 केप टान घूमना बड़ा एक्साइटिंग होने वाला था हमारे वोक के दौरान हमे थोड़ी मस्ती सूची और हम आइस्क्रीम खाने पहुंच कहे जैन के लिए मैंने राजबरी आइस्क्रीम लिया क्योंकि ये फ्रेश फलो से बना था मुझे कोई गिल्ट भी नहीं गूए आइस्क्रीम का मज़ा लेते हुए लोकल रापर्स का परफॉर्मेंस देखकर जैन काफी खुश था लगता है कि केप टान उसे पसंद आ गया था जितने ज्यादा रंग हो बच्चों को उतने ही प्यारे लगते है कफ्तान बहुत ही कमफ्टबल था प्रेगनंसी के लिए बिल्कुल सही हम लंच के लिए जा रहे थे जहां हमें रूपक के कॉलीग से भी मिलना था जैन ठक चुका था और मस्ती से सो गया था काश मैं भी उसके साथ छोटा सा नाप ले पाती वहां पर हम रेचल और सेसल से मिले जो रूपक के साथ काम करते हैं उन्होंने हमारे लंच के लिए बेहत खूबसूरत रेस्ट्राउन चुना था रेचल हमें बता रही थी कि वह जगो बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी है क्योंकि वहां फाम अनिमल्स जैसे चिकन्स और पिगलिट्स भी खुले घूमते हैं और उस रेस्ट्राउन से व्यू भी शांदार था जैन को जानवर तो हमेशा से ही पसंद है इसलिए वो पिग्स और चिकन से दोस्ती करने की कोशिश करने लगा यह देखना हमारे लिए बड़ा मजेदार था Then he's now climbing steps on his own walking, rolling around हमने टेबल माउंटेन घूमने का प्लान बनाया ये केप टाउन का फेमस लांडमार्ग है और दुन्या भर से टूरिस्ट इससे देखने आते है मैं भी बड़ी एक्साइटेद थी लेकिन जैसे ही मुझे पता चला कि हम लोग वहां केबल का से जाने वाले थे जाए डेर ने गचितमत पर पानी पहर दिया We are here. Just survived. Here we are at 1067m above sea level with the most stunning view इसी Table Mountain कहा जाता है क्योंकि ये दरसल एक Plateau है जो देखने में Table जैसा ही लगता है तीन किलोमेटर चोड़े इस Plateau की चारो तरफ गैरी खाई है I thought we'd reached the top but Mr. Explorer wants to go all the way there's this wonderful breakfast buffet at the Radisson we both love Cape Town, see we're just off in a rented car to see the penguins so we've managed to put Zen in a car seat here in Cape Town yes Zen loves his boo which is great Boulders Beach एक ऐसी अनोखी जगह है जहाँ penguins की colonies पास से देख सकते हैं करीब 30 साल पहले वे यहाँ पर migrate हुए थे इतने पास से penguins को उनके नाच्रल महौल में देख पाना शायद ही कही और मुंकिन हूँ the penguins are really really sweet but Zen is like desperate to touch them so we're having quite a time keeping them awake cause apparently they bite if you go through don't forget I'm pregnant so climbing up these boulders is quite hard वापस जाते वक्त हमें काफे में रूपिया so on our drive down to Boulders Bay we actually saw this lovely little village town which we decided to chop in on our way back इस cafe में कई local flavors थे किसी भी देश को समझने का सबसे अच्छा तरीका बहां की local जगों को explore करना होता है इस जगह के अपनी एक अलग ही personality थी रूपक तो ये यकीन ही नहीं कर पा रहे थे कि ये ostriches खुले आम सडक पर घूम रहे थे coastal road पर इन जानवरों को खुले घूमते देखना एक बिलकुल ही नया और rare experience था Cape of Good Hope, South Africa के सबसे famous landmarks में से एक है ये आफरिका का बिलकुल आखरी छोर माना जाता है जिसके एक तरफ Indian Ocean है और दूसरी तरफ Atlantic Ocean और जैसा के आप देख सकते है, हवा भी काफी तेज चल रही है As you can see with the baby, it's quite a mess in the car because he took the whole bag and threw it down here fish and the monkey what I find really useful is if you use the things that you've seen when you're traveling and you know related to pictures in a book I find Zen really relates to that See Zen, birdies What did you just see? Didn't you just see a monkey? How I wonder what you are I wonder what you are I wonder I wonder We are exhausted but I think somebody is happy to be back at the hotel and we've had fun but I have to say it is a handful traveling with a 20-month goal Is Cape Town trip की एक और हाइलाइ्लाइ्लाइ्लाइ्लाइ्लाइ्लाइ्लाइ्लाइ्लाइ्लाइ्ल जब मैं और Zen अक्वेरियम देखनी गए Zen has had a million time in a lot of the little kids and also it's really safe because all fish are closed in and they're safe Wow मैं बड़ी खुश हूँ की Zen को भी मेरी तरह नेचर से प्याद है जैन शांसित व्घ्रश्यूणा विलिद जैन आगा Zen साथ को राषिए लाटोंगरा Zen साथ गर्श्यूणा होगरा Mुझे मालूम है कि मैं Zen पर थोड़ा ज्यादा ही हस रही थी लेकिन उसे अपने लिए एक छोटी सी गर्फ्रेंड भूंते देखना बड़ा क्यूद था उस ननी सी बच्ची के पेरंस भी हसी रोप नहीं पा रहे थे जैन की ट्रिप की सबसे बड़ी हाइलाइट थी हर जगह स्टेस चड़ना रूपक ने भी हमारे साथ समय बिताने की पूरी कोशिश की इस तरह पूरे परिवार के साथ समय बिताना हमारे लिए अन्मोल था आपिधिष्ट नहीं क्याज की करनी से अन्मोल थेंगी हुड़। म५पकी कैसे तरह देव का लिए। Мих deliveries के थे टी जिस अगॉऑ की कि इस तरह का पूरी है आएड चले नहीं की बितारोने कि इसंफते हैं वो प्राइब कर दोग्यामारा है… उटलिकी नहीं है, वी भुट्टिधर नहीं है को इंगुर्टनाफ है? वी सेनए भुट्टू्टनाफ बढ़ा है पितम जितमत नहीं है अवीरीजार्ड है वित्वतलो राबंसु में ये लिवर्ड़फ ये इंग है प्रिटेजस जाने कि रखे अभी अभी एंप जया मैं डिए तो कर दो और के उसे नहींदा आची खाफ इंडेंगे प्रफजी के पेस्ज कर अभीज़्ट खाफ जहां लुकर चाहर कर रहना कि यपोल सेल्ज़ के लिए लें चाहर कर देख कि अबेंगे खेंगे। झाल जो करते हैं उल्षी सेसिर और जो हम नाहुजड झालीस विस वे अफ जाल जो इंट वान्रफ लोग्स्रा गूंग एंग एंग दो आजवा से लिफ्लेट जे खूरा बगारी है निला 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 आफरीका वेलकम तो चीता आथरीच थैंक यू नाशीटा चीता के साथ कैसे पेश आये इस बारे में हमारे गाइड ने हमें कई टिप्स दिये उसने बताया कि हमें चीता को सिर्फ फर से ढखकी जगों जैसे पीट और साइज पर ही सैलाना चाहिए। उनकी सिर और पूछ काफी सेंसिटिव होते हैं और उन्हें वहाँ चुना मना है। क्या है झाहिए। झीए। झीएव बताव झीए। ठोर्म क्या एर फ़ेघ्म में भाफ्स क्याा है आज अर्येह स्रयन इट ऑप में को कोपश पशबत म enormous ले कुम ह 550 jd सबस्किन हे बाद मेंले जब बूख गोइ वाव इस प्लू रिसफर्ड 結न लग लख लाग, लुद है। कि लग अट उता हूँ बसी तक उता है। भता हैं लग विए हैं लग दो बाँ आना परेखल सुन्टा बाँ उन्या को बाँ नेसे बाह माली अवह अवा है Zen really seems to be enjoying his African food, as you can see, so that's wonderful. We have a little nap before we move on. Someone Zen relax after your big meal. He's got something else to eat. We've had a wonderful time here at Speer. We had an amazing meal and now we are going to head back to Cape Town. So, we are saying bye-bye from this tree house. See you. Bye. Say bye-bye. Cape Town's trip was very nice. As long as Zen had seen, Cape Town was quite different from them. Culture, cuisine, and also from the city's perspective. But Zen also adjusted here very well. When I was pregnant in the last trimester, I was able to go to the next trip to the new baby. So, I wanted to enjoy this trip. I wanted to enjoy this trip. We're one Aunt Owen. Two hours in there, We're waiting for you. And now, last year, we were worried. But don't be the last two years later. By Green. We have a shady business owner.